दर रोड 2009 की ये मूवी है इसकी IMDb rating 7.2 है और दुनिया मीट जाने के बाद ये मूवी हमें दिखाई गई है इस मूवी में father और son दोनों south जाना चाते है क्योंकि उन्हें लग रहा होता है कि वहाँ अच्छा environment है रस्ते में आने वाले obstacles से वो बचते हुए वाज आते है ये इस मूवी की storyline है तो चलिए शुरू करते हैं और मैं आपको इस मूवी की story बताऊंगा मूवी के first scene में हमें दिखता है कि एक आदमी अपने garden में होता है वो अपने horse को tend कर रहा होता है वही एक औरत भी देखती है वो उसकी wife होती है वो भी उसे देख रही होती है अच्छे सा garden उनका घर हमें दिखाए गया है यानि अब तक दुनिया खतम नहीं हुई है next scene में हमें दिखता है कि रात में वही आदमी जगता है और उसके आसपास सब जल रहा होता है उसका घर नहीं जल रहा होता पर उसका environment सब जल रहा होता है फिर वो अपनी wife को उठाता है वो टैप वेगरा स्टार्ट करता है इस पानी वो चीप जाते है यानि कि उनको उस heat से जातों तकलिफ ना हो इससे वो बच सकते है उस आदमी की wife हमें pregnant दिखती है next scene में हमें वही आदमी देखता है पर उसके अब दाड़ी वेगरा सब बढ़ चुकी है उसके बेटे के साथ हो होता है उसका बेटा भी अब बढ़ा हो चुका होता है वो फादर बन चुका होता ह उसकी wife हमें कही भी नहीं दिखती वो एक cave में सोय होते है जब वो उटता है और देखता है तो हमें पता चलता है कि पूरे world में अंदरा चा गया है ट्रीज वेगरा सब कुछ जल चुके है उसका बेटा उट जाता है वहाँ थोड़ा earthquake आता है और उसके बेटे को बोलता है क कुछ भी नहीं यह सिर्फ एक earthquake था यानि कि earthquake भी यहाँ common है फिर father और son दोनों हमें road पर दिखाए गए है उनके पास एक card होता है वहाँ अपनी सब चीज़े वो रखते और इसे खिशते खिशते वो जा रहे होते है फिर father हमें बोलता है कि ऐसे कुछ earthquake आई थे उसके बाद बहुत ही bright light था और सब खतम हो चुका था उसे पता नहीं होता कि यह कुण सा month होता है वो हमें बोलता है कि हर दिन darker होता जाता है कोई भी paid कोई भी animal नहीं बचाए वर्ड में जो थंडी होती है वो हर दिन बढ़ती जाती है roads पर लोग दिखते है जो भी कहा जा रहे होते है फादर हमें बोलता है कि मैं हमेशा तीन चीज़ों की वेरी करता रहता हूँ फूड थंडी और शूज फूड बहुत ही important issue होता है इन दोनों को आदमियों से भी बचकर रहना पड़ता है क्योंकि यहाँ cannibalism भी होता है यानि आदमी आदमी को खाता है इतनी खतरनाक situation होती ह फिर भी जो आदमी होता है वो God पर विलीव करता है वो अपने बच्चे में God को देखता है इसलिए वो जिन्दा रहना चाता है नेक सिन में मैं रात होती हुई दिखती है और वो अपने बच्चे को comic book से story सुनाता है रात महीं जंगल में आग लग जाती हुँने सोने को भी नहीं होता, वहाँ में दिखता है कि कुछ लोगों ने सुसाइड की है, तो वो बच्चा पुछता है कि इन्होंने सुसाइड क्यों की, फादर बोलता है कि तुम्हें पता है इन्होंने क्यों की होगी, फिर वो फादर अपने सन को गंदे जाए, उसे बोलता है कि तुम्हें इस तरह से तुम्हारे mouth में रखना है और trigger pull करना है उसे सिखा रहा होता है कि जब वक्ता है तो आपने आपको मार सके उनके पास दो ही bullet बची हुए होती है नेक सींच होता है वो flashback का है ये father और जो mother होती है वो हमें दिखाए गए है ये mother pregnant होती है और father उसके लिए beans लाता है उनका घर जो होता है वो stocked होता है यानि कि world खत्म हो जाने के बाद ये scene है वो उसे खाना देता है तभी उसका water broke हो जाता है यानि कि अब उसके delivery होने वाली होती है वो बहुत ही disturb हो जाती है वो बोलती है कि नहीं मैं मेरे बेटे को इस जगा नहीं ला सकती ये रहने लायक नहीं है उसे बहुत ही दर्द होता है पर फिर भी वो उसे delivery कर देता है father और son दोनों road पर होते है फिर उन्हें गाड़ी के आवाज आती है ये पूरी tribe होते है बहुत सारे लोग यहा होते है पर इन दोनों को लोगों से भी बचका रहना होता है क्योंकि ये cannibalism भी यहा हो सकते फिर ये दोनों चिप जाते है वो जहाद चिपे होते है वही वो सब रुक जाते है आदमी आता है और वो टॉयलेट कर रहा होता है तब ही इन दनों को वो देख लेता है फादर उसे बोलता है कि तुम्हें कुछ भी नहीं करना है तुम पीछे मत देखो और आग ही देखते रहो तुमने तुम्हारे साथियों को अगर बुलाया तो तुम में मार दूंगा जो भी हमें मिल सके यानि कि वो क्यानिवल है वो आदमी फिर फादर से बोलता है कि तुम्हारे पास इसके लिए गोलिया भी है या नहीं तुम मुझे नहीं मार सकते तुमने पूरे लाइफ में किसी को भी नहीं मारा ये बोलकर वो सन पर जबक जाता है वो से मारने वाला ह चीब जाते हैं, बच्चे को वो नहलाता है, उस आदमी का जो बलड होता है, तो वो बच्चे पर लगा हुआ होता है, वो सब वो पोशता है, फिर हमें फादर बोलता हुआ दिखता है, वो हमें बोलता है, कि मैं जैसा भी दिखो, पर मैं हमेशा डरा हुआ रहता हूँ, कुछ भी हो जाए पर मैं तुम्हें सेफ रखूंगा मैं तुम्हें कुछ भी नहीं होने दूंगा हम फ्लेश बैक में आते हैं हमें मदर और फादर दोनों दिखाए गए हैं मदर फादर से बोल रही होती है कि हमें पकड़ लेंगे लोग आएंगे हमें मार देंगे उससे पह वो बोलती है कि सब लोग तो ऐसा ही कर रहे है फिर से हम मूवी के टाइम पिरिट में आ जाते है और फादर अपने सन को बोल रहा होता है कि वहाँ जादा अच्छे लोग बचे नहीं है हमें हमेशा बुरे लोगों से साउधान रहना पड़ेगा हमारे अंदर जो फायर है वो हमें हमेशा अलाइव रखनी है यानि सोल के बारे में वो बात कर रहा होता है फादर ने एक आदमी को मारा हुआ होता है तो फिर बच्चे के मन में डाउट होता है वो बोचता है कि क्या हम अभी भी अच्छे लोग है तो फादर बोलता है कि हम हमेशा अच्छे ही रहने वाले है फिर वो एक शॉपिंग मॉल में जाते है वाख वेंडी मशीन से सोडा उन्हें मिलता है बच्चे ने कभी सोडा भी नहीं पिया होता फादर उस बच्चे को बोलता है कि आज तुमारी ट्रीट है बच्चे को वो बहुत ही अच्छा लगता है रोड पे जो सुनसार कार्ज होती है उसमें वो हमें सोई हुए दिखते है बच्चा बोल रहा होता है कि मुझे मदर की बहुत ही याद आती है मुझे कभी-कभी लगता है कि मेरे मदर के पास में चला जाओ उसे सुसाइट करने का मन हुआ होता है फादर बोलता है कि कभी भी तुम्हें ये सोचना नहीं चाहिए हम दोनों को तुम्हारी मदर को भुला देना चाहिए फादर उसकी वाइफ को भुलाने की कोशिश करता है पर जो भी हो सोता है तो उसके अपने वाइफ के ही सपने आते है उसके सपने वो देखता है कि उसकी वाइफ उसे पियानो बजाना सिखा रही होती है उसे नहीं नहीं आती और वो बहर आ जाता है अपनी रिंग वो निकाल देता है और फेक देता है उसे फिर याद आ रहा होता है इसकी memory में उसकी wife उसे बोल रही होती है कि मुझे जाना है मैं अब यहाँ नहीं रह सकती वहाँ का जो temperature होता है वो और भी cold हो रहा होता है तो उसे बोल कर जाती है कि तुम next season तक नहीं बच सकोगे तुम्हें south की तरफ बढ़ते जाना है फादर उसे बहुत ही समझाता है पर वो नहीं सुनती उसे मर जाना होता है इसलिए वो चलने लग जाती है अंदेरे में वो चली गई ऐसा हमें दिखता है फादर और सन को उनके journey में एक waterfall भी दिखता है वहार rainbow बनाया हुआ होता है वो दोनों पानी में बहुत ही खिलते है फिर से वो road में लग जाते है उन्हें एक house दिखता है यह बहुत ही बड़ा house होता है वहाँ अंदर जाते है वहाँ जाकर देखते है तो उस घर में एक underground storage space होता है फादर देखना जाता है कि अंदर क्या है जब वो अंदर जाते है वहाँ बहुत सारे आदमी होते है उन्हें store करकर रखा हुआ होता है उनके आसपास blood भी पड़ा हुआ होता है उनमें से बहुत सारे आदमी amputated होते है याने कि उनके body organs निकाले हुए होते कुछ लोगों ने इन्हें कैदी बनाया होता है और उन्हें खा रहे होते है या फादर को समझ में आ जाता है और फिर वो वहाँ से भागनी कोशिश करता है तब ही वो आदमी वहाँ जाते है वो बहुत ही डर जाते है और उपर जाकर चिप जाते है वो जो स्टोरिज प्लेस होता है वहाँ का लॉक उन्होंने नहीं किया होता वो जब उपर होते है तो फादर सन को बोलता है कि तुमें आप ब्रेव बनना है वो फिर उसके सन के सर पर गन रखता है उसे गोली मारने वाला होता है अब उनके पास कोई option नहीं होता अगर घर में जो आदमी है उन्होंने उसे ढूंड लिया तो उसे खा जाएंगे पर तभी underground जो स्टोरिज होता है वहाँ से लोग बाहर आना स्टार्ट कर देते इससे जो gang ने उन लोगों को कैदी रखा होता है उनमें confusion होता है इसी आवाज में फादर और सन वो दोनों निकल जाते और ठिप जाते रात जब होती है फिर वो वहाँ से चले जाते ये दोनों बहुत ही भुके होते है चलते चलते फिर वो फादर के टाउन आ जाते फादर बोलता है कि मैं यही बड़ा हुआ था अपने सन को वो बाहर रुखने के लिए बोलता है उसे अपने होस में एक moment चाहिए होता है उसका सन बाहर होता है तभी उसे कुछ दीख जाता है वो जाकर देखता है तो वहाँ और एक बच्चा होता है वो अपने फादर को आवाज देता है, फादर भी भागता भागता वहाँ आजाता है वो उसे रुकने के लिए बोलता है, बोलता है कि तुम कहीं नहीं जा सकते उसके फादर को लगता है कि उसके बच्चे को आभास हुआ होगा वहाँ कोई भी नहीं है ऐसा वो अपने सन को बोलता है रात में वो सोए हुए होते है तब फादर से वो बच्चा भुशता है कि क्या अब हम मर जाने वाले हैं फादर बोलता है कि नहीं भुख से मरने में हमें बहुत टाइम लगता है फिर वो एक घर आ जाते है वह अच्चे से बेड होते है पानी होता है और सब कुछ चीज़े होती है पर खाना वहाँ नहीं होता फिर वहाँ सोते है और जब जाकते है और घर से निकलते है तो उन्हें पता जलता है कि घर के बाहर एक बंकर है सन उस बंकर में जाने से डर रहा होता है पर फादर अंदर जब जाता है तो बहुत सारी खाने की चीज़े वहा होती है क्यान फूड होती है जो खराब नहीं हो सकती यह बहुत सारा वहाँ एवलेबल होता है दारू और सिग्रेट्स भी होती है ये देखकर वो बहुत ही खुष हो जाते है ये उनकी life का बहुत ही अच्छा दिन होता है फिर वो बहुत सारा खाना खाते है फ़र बच्चे के लिए bed वेगरा भी लाता है और फिर वो आराम से बाह सोते है वो दोनों बहुत ही खुश होते फादर जब सुता है तो अपने वाइफ को फिर से याद करता है और इस दिन फादर अपने सन को घर में लिखे जाता है उसे नेहल आता है उनकी हैर्स वेगरा सब बड़े हुए होते तो वो कट करते है फिर वो रात में सिविलाइस लोकों की तरह खाना खाते है फादर भी थोड़ा ड्रिंक करता है मिडनाइट में उन्हें कुछ आवाजें आती है सन बोलता है ये डॉग होगा और फादर को लगता है कि अब वो वहाँ सेफ नहीं रहे फिर फादर बोलता है कि हमें अब यहाँ से निकल जाना चाहिए उनका जो कार्ट होता है उसमें वो कुछ खाना रख लेते है और वहाँ से निकल जाते है वो जब आ गया आते है तो उन्हें एक ओल्ड मैन मिलता है ओल्ड मैन उनसे बोलता है कि मेरे पास कुछ भी नहीं है तुम्हें जो भी चाहिए वो तुम ले लो फिर वो दोनों बोलता है कि हम तुम्हें रॉप करने के लिए नहीं आए सन बोलता है कि यह बहुत ही भुगा है इसे हम खाना दे सकते हैं फादर पहले ना बोल रहा होता है सन फिर परसिस करता है इसलिए उसे खाना दे देते हैं सन फादर से पुछता है कि क्या हम इसे हमारे साथ लेकर जा सकते हैं फादर फिर उस ओल्ड मैन को उसके साथ डिनर के लिए इनवाइट कर लेता है रात में वो खाना काते तो old man बोलता है कि मैं ज़्यादा कुछ देख नहीं सकता मुझे पता है कि तुम दोनों वाओ पर इस से ज़्यादा मुझे कुछ भी नहीं दिखता फिर वो बुछता है कि यह क्या तुम्हारा बच्चा है फादर बोलता है कि हाँ यह मेरा बच्चा है ओल्ड मैन से भी वो बुछता है कि तुम्हारा भी बेटा था ओल्ड मैन बोलता है कि हाँ मेरा भी बेटा था वो ओल्ड मैन बोलता है यह मुझे लगा था यह मैं किसी भी छोटे बच्चे को फिर से कभी नहीं देखूंगा यह बहुत ही डेंजरस सिचुएशन है फादर फिर उस ओल्ड मैन से बुछता है यह तुमारे सन को क्या हुआ फिर ओल्ड मैन उसे बोलता है यह मैं तुमें नहीं बता सकता यह मेरे लिए बहुत ही हार्ड है तो बाद जब होती उसम ओल्ड मैन को ही छोड़ कर वो चले जाते वो जब आगे जाते तो बहुत सारा बलड पड़ा हुआ होता है वह बहुत सारे लोग होते जो क्रू में रह रहे होते पर वो आदमियों को ही पकड़ा कर उनका शिकार कर खाते है वो वहाँ रुख जाते हैं पिर वो एक चर्च मेर आकर सो जाते हैं जो फादर होता है उसे बहुती खासी आ रहे होती है उसकी खासी में ब्लड भी आता है उसके पास जादा दिन नहीं होती जीने के लिए फिर फादर अपने सन को एक mep दिखाता है वो बोलता है कि हम koosht से बहुत ही पास है यानि कि कोosht पर बहुत सारे लोक हो सकते है और वहाँ वह अच्छे से रह सकते है वहाँ फुल वगरा हो सकते है ऐसा उनें लग रहा होता है इसलिए वो समुंदर के पास जा रहे होते है फिर चल चर कर वहां आ जाते है पर वहां कोई भी नहीं होता सन को फ्यूर आ जाता है तो फादर उसके केर लेता है उसे टेंड बनाता है और उसमें सुला देता है वहाँ एक शिप उसे दिखती है तो फादर अपने सन को बोलता है कि मैं अभी आया उस शिप में कुछ होगा तो मैं लेकर आता हूँ वहाँ फिरा में एक आदमी आता हुआ दिखता है वो जो टेंट होता है वो बच्चे का वो टेंट लेकर जाता है उनका कार्ड भी लेकर जाता है बच्चा सोय होता है जब बच्चा उटता है तो उसे कुछ भी पता नहीं होता कि क्या हुआ है फादर भी वह आता है, फादर के पास एक flare gun भी होती है और कुछ supplies होते है वो अपने बच्चे को पुछता है कि क्या हुआ, बच्चा बोलता है कि मुझे कुछ भी नहीं पता फिर फादर बोलता है कि जिसने भी लिया होगा उसे हम ढूंड लेंगे फिर भागते भागते जाते है और उस आदमी को ढूंड लेते है उस आदमी के उपर वो gun रखता है और कार्ट छोलने के लिए बोलता है फादर पुछता है कि कितना time हो गया तुम हमें follow कर रहे हो वो बोलता है कि मैं तुम्हें follow नहीं कर रहा था मैंने सिर्फ तुम्हारा कार्ट देखा और मैंने वो ले लिया फिर फादर बोलता है कि तुम्हारे जो भी कपड़े है वो सब निकालो और कार्ट में रख दो उसने उनके साथ जो किया होता है वही हम फादर उसके साथ भी करने चाहता है वो आत्मी बहुत ही डर रह था है, वो रोने लग जाता है मेरे साथ प्लीज यह मत करो पर फिर भी वो वहाँ से उसके कपड़े ले कर चले जाते है फिर सन उसके फादर को बोलता है कि हमें उसके साथ ये नहीं करना चाहिए था उसके पास कपड़े भी नहीं है वो मर जाएगा फादर बोलता है वैसे भी वो मर नहीं वाला है सन बोलता है कि वो भूका होगा इसलिए उसने ये सब किया होगा फिर फादर मान जाता है और फिर वो उसी जागा जाते जहाँ पर वो आदमी था उसके लिए उसके कपड़े फिर से रख देते और उसके खाने के लिए भी एक डबा होसे रख देते फिर वो एक coastal city में आ जाते है वो जब वहाँ आते हैं फिर उन पर अमला हो जाता है विंडो से उन पर एक arrow चल जाता है फादर के पेर पर वो लगता है वो cover लेते हैं जब वो देखता है कि विंडों से वो आ रहा है तो फादर अपनी जो flare gun होती है वो window पर चला देता है वहाँ जो आदमी होता है उस पर वो flare gun लग जाती है और वो वही मर जाता है वहाँ एक औरत भी होती है जो रोर ने लग जाती है फादर उस औरत को छोड़ देता है अपनी जखम को मलम पट्टी वेगरा वो करता है और फिर से वो बीच पर आ जाती है फादर की हालत अब बहुत खराब होती है फादर फिर अपने बच्चों को बोलता है कि तुम्हें अब यहाँ नहीं रुकना है फिर से तुम्हें रोड पर जाना है पर तुम्हें बहुत ही सावधानी भरतनी है बहुत सारे बुरे लोग वहाँगे तुम्हें हमेशा अच् चोड़ देना है तुम्हें अब रोक नहीं सकता फिर फादर नेगस दिन वहाँ मर जाता है वो बच्चा बहुत ही रोता है पर अपने सफर के लिए फिर वो रेडी होता है वो गन अपने पॉकिट में रखता है फिर वहाँ दिखता है कि एक आदमी उसके तरफ आ रहा होता है वो उस आदमी से भूशता है कि जो आदमी तुमारे पास था कि क्या वो तुमारे फादर थे बच्चा बोलता है कि हाँ वो मेरे फादर थे उस बच्चे ने उस आदमी पर गन पॉइंट कियोती है वो बोलता है कि प्लीज मुझ पर गन पॉइंट मत करो उस आदमी का जो फ तुम्हारा खयाल रख सकते हैं, तुम्हारे पास दो चोईस है, तुम रोड पर अगर जाओगे, तुम्हें बहुत ही खयाल रखना पड़ेगा, तुम्हें रोड से अलगी चलना है, बच्चों को ये सुनकर अच्छा लगता है, और वो उन फैमिली के साथ जाने वाला होता ह फिर वो अपने फादर के पास आता है और बोलता है, कि मैं हमेशा तुम्हें याद रखूंगा, वो उस फैमिली के जो मदर होती है, कि मुझे तुम्हें देखकर बहुत याच्छा लगा, मैंने तुम्हें तुम्हारे फादर के साथ देखा था, हम तुम्हें फॉलो कर रह यह जो आदमी होते हैं, यह हमेशा ट्राइब में रहते हैं, इससे हमेशा साइन होता है, जिससे पता चल जाता है, कि कौन सा आदमी किस ट्राइब का है, यह जो कटा हुआ फिंगर है, यह वही ट्राइब का निशानी है, जो आदमी होते हैं, यह जो न्यू फैमिली होती है, उसका जो आदमी होता है, उसका भी फिंगर कटा हुआ होता है, तो अब ये बच्चा 100% सेफ है, ये ये मूवी खतम हो जाती है,